Hi guys, welcome to study couch. तो आज हम बात करेंगे 2021 के मार्च मंथ में जो भी प्लेसेस न्यूज़ में रहे उन सबसे रिलेटेड जो मोस्ट इंपॉर्टेंट mcqs हैं उन सब के बारे में, जो कि आपके कई सारे एग्जाम्स लाइक UPSC, SSC, उसके अलावा जो pcs के एग्जाम्स होते हैं उन सब के लिए भी काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होंगे। इसके जो बाकी सेगमेंट्स हैं उनका लिंक या तो ऊपर आपको आई बटन में मिल जाएगा या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में भी जाके आप लोग इसके बाकी सेगमेंट्स को चेकआउट कर सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगे then do like, share and subscribe to study couch. Okay, so let's start. तो फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं, जिसमें बेसिकली यहाँ पे सुएज कनाल के बारे में पूछा गया। उसके बारे में यहाँ पे तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें सुएज कनाल के बारे में कि ये भी रिसेंटली हुआ क्या था कि जो सुएज कनाल थी वहाँ पे एक कंटेनर शिप जिसका नाम एवर गिवन था उसकी वजह से ब्लॉकेज की सिचुएशन हो गई थी, जिसकी वजह से जो सुएज कनाल थी वो काफ़ी लंबे पीरियड तक न्यूज़ में रही थी। तो उसके रिगार्डिंग यहाँ पे पहला स्टेटमेंट ये दिया गया है कि जो सुएज कनाल है उसके नदर्न साइड में है, नदर्न टिप पे जो टर्मिनस है वो पोर्ट सैड का है और सदर्न टिप पे जो टर्मिनस है वो पोर्ट टोफिक का। इन दोनों के बीच में है सुएज कनाल लाई करती है, एक्सटेंड करती है। सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पे दिया गया है कि जो सुएज कनाल है उसको बेसिकली सुएज कनाल कंपनी के द्वारा कंस्ट्रक्ट किया गया था बिटवीन 1859 टू 1869। थर्ड स्टेटमेंट यहाँ पे दिया गया है कि वर्ल्ड में जितनी भी ट्रेड्स होती है उसका अराउंड 10% जो है वो इस कनाल के, सुएज कनाल के थ्रू ही, इस वाटरवे के थ्रू पास होता है। यहाँ पे बेसिकली जैसे जो इसके साथ में कंट्री लगती है जिसके द्वारा इसको कंट्रोल किया जाता है, यानी कि इज-, इजिप्ट जो है उसके लिए काफ़ी ज़्यादा फॉरेन करेंसी की अर्निंग भी इस कनाल की हेल्प से होती है। तो इसके स्टेटमेंट को देखने से पहले हम इसकी ज्योग्राफिकल लोकेशन देख लेते हैं। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला जो रीजन है, ये सी जो है ये बेसिकली मेडिटेरेनियन सी है और इसके पास में यहाँ पे एक कनाल है जिसको सुएज कनाल बोला जाता है और इसके नीचे यहाँ पे रेड सी है जो कि बाद में आके इंडियन ओशन में मिलता है, जिसके एकदम नदर्न पॉइंट पे या नदर्न टर्मिनस पे पोर्ट सैड है। और सदर्न टिप की हम बात करें तो वहाँ पे पोर्ट ट्वेफिक है जो कि सुएज सिटी के जस्ट पास में ही है। यहाँ पे एक लेक भी है जिसको कि लेक टिमसा के नाम से जाना जाता है, जो काफ़ी फेमस लेक है, ये भी काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रही है। और ये जो सुएज कनाल थी इसको 1859 से 1869 का जो पीरियड था उसके बीच में जो एक कंपनी थी जिसका नाम था सुएज कनाल कंपनी, उसके द्वारा कंस्ट्रक्ट किया गया था। फिर उसके कुछ पीरियड के बाद में यानी कि सेवनटीन्थ नवंबर 1869 को इसको ग्लोबल यूज़ के लिए या वर्ल्ड यूज़ के लिए इसको ओपन किया गया था। पहले इसको बेसिकली ब्रिटिश लोगों के द्वारा कंट्रोल किया जाता था, फिर उसके बाद में फ्रेंच लोगों के द्वारा इसको कंट्रोल किया जाने लगा। फिर 1956 में जो इजिप्ट के उस टाइम पे लीडर थे जिनका नाम था गमाल अब्देल नासिर, उनके द्वारा इसको नेशनलाइज किया गया था। और तब से ही इजिप्ट के लिए जो फॉरेन करेंसी की अर्निंग है इस कनेल की हेल्प से काफ़ी ज़्यादा होती है, जिसकी जो लेंथ है वो अराउंड 193.30 किलोमीटर तक है। यहाँ पे जैसे कई सारे पैसेज जो होते हैं, जैसे ऑयल वगैरह का पैसेज हो गया, नेचुरल गैस के कंटेनर हो गए, कार्गो शिप्स हो गए, उन सबको ईस्ट से वेस्ट में ले जाने के लिए, शिपिंग वगैरह के लिए इस कनाल को काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। अब इसके स्टेटमेंट को अगर हम देखें तो पहला स्टेटमेंट हमारा सही हो जाएगा, इसके नदर्न साइड में पोर्ट सैद है और जो सदर्न टिप है उस पर पोर्ट टोफिक है। और सेकंड स्टेटमेंट भी हमारा सही हो जाएगा कि 1859 से 1869 के बीच के पीरियड में इसको सुएज कनाल कंपनी के द्वारा कंस्ट्रक्ट किया गया था। और थर्ड स्टेटमेंट भी हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा। तो तीनों स्टेटमेंट सही है, तो our correct answer will be D. अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे एल साल्वाडोर के बारे में पूछा गया है, जो कि अभी रिसेंटली काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में था। अभी रिसेंटली हुआ क्या था, जो एल साल्वाडोर है वो सेंट्रल अमेरिका की फर्स्ट कंट्री बना है जो जिसको बेसिकली डब्ल्यू एच ओ यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो है उसके द्वारा मलेरिया फ्री का सर्टिफिकेट दिया गया है। और पूरे अमेरिका की हम बात करें, मतलब कि नॉर्दर्न अमेरिका, सदर्न अमेरिका और जो सेंट्रल अमेरिका, इन तीनों को मिला के ये थर्ड कंट्री है अमेरिकाज की जिसको कि मलेरिया फ्री का सर्टिफिकेट डब्ल्यू एच ओ के द्वारा दिया गया है। और इसके रिगार्डिंग यहाँ पे दो स्टेटमेंट दिए गए हैं। पहला स्टेटमेंट ये दिया गया है जो एल साल्वाडोर है वो एक सेंट्रल अमेरिकन कंट्री है जिसकी बाउंड्री मैक्सिको के साथ में लगती है। सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पे ये दिया गया है कि ये एक ओनली सेंट्रल अमेरिकन कंट्री है जिसकी जो कोस्ट लाइन जो है वो कैरेबियन सी के साथ में नहीं लगती है। तो यहाँ पे अगर हम इसकी ज्योग्राफिकल लोकेशन देखें तो जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये मैक्सिको है जिसके इधर साइड में यहाँ पे गल्फ ऑफ मैक्सिको है। और इससे हम थोड़ा सा नीचे आते हैं तो इसकी जो मैक्सिको की बाउंड्री है यहाँ पे बेसिकली ग्वाटेमाला के साथ में और बेलीज के साथ में इसकी बाउंड्री लगती है। उससे थोड़ा सा आगे चलते हैं तो यहाँ पे होंडुरस कंट्री आता है। उसके नीचे यहाँ पे ये वाला जो रीजन है ये बेसिकली एल साल्वाडोर की कंट्री है जिसकी बाउंड्री यहाँ पे होंडुरस के साथ में लगती है, ग्वाटेमाला के साथ में भी इसकी बाउंड्री लगती है, जिस वजह से इसकी जो बाउंड्री है या कोस्टल लाइन जो है वो कैरेबियन सी के साथ में नहीं लग पाती है, बस इधर साइड में इसकी जो कोस्ट लाइन है वो रह जाती है। इस वजह से ये कैरेबियन सी के साथ में इसकी बाउंड्री नहीं लगती है। और इसके स्टेटमेंट को हम देखें तो पहला स्टेटमेंट जो है वो भी गलत हो जाएगा यहाँ पे, क्योंकि इसकी जो बाउंड्री है वो मैक्सिको के साथ में नहीं लगती है। और सेकंड स्टेटमेंट की बात करें तो सेकंड स्टेटमेंट हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा कि ये एक ओनली सेंट्रल अमेरिकन कंट्री है जिसकी बाउंड्री कैरेबियन कोस्ट में नहीं लगती है। तो यहाँ पे हमारा फर्स्ट स्टेटमेंट गलत है, सेकंड सही है, so our correct answer will be B. अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे स्विट्जरलैंड के बारे में पूछा गया, उसके रिगार्डिंग यहाँ पे दो स्टेटमेंट दिए गए हैं। पहला स्टेटमेंट ये दिया गया है जो स्विट्जरलैंड है वो जो टोटल यूरो जोन की जो 19 कंट्रीज हैं उनमें से ही एक कंट्री है। सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पे ये दिया गया कि अभी रिसेंटली जो स्विट्जरलैंड है वो यूरोप की फर्स्ट कंट्री बनी है जिसके द्वारा बुर्का और निकाब वगैरह जो पब्लिक प्लेसेस में पहने जाते हैं उन सबको बैन किया गया है।
तो अभी रिसेंटली हुआ क्या था कि अभी जो स्विट्ज़रलैंड है वहाँ पे एक रेफरेंडम चलाया गया था जिसमें लोगों के द्वारा वोट की गई थी कि जो भी पब्लिक प्लेसेस होते हैं उन सब पे फेस कवरिंग को बैन किया जाना चाहिए या फिर नहीं, जिसमें कि बुर्का और निकाब वगैरह भी इंक्लूडेड थे, जिसमें 51.21% जो लोग थे उनके द्वारा यहाँ पे इसके सपोर्ट में वोट किया गया था कि ये सारी चीज़ें बैन होनी चाहिए। और इसकी ज्योग्राफिकल लोकेशन अगर हम देखें तो जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट है, इसके नीचे यहाँ पे साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट है और इससे हम अटलांटिक ओशन से थोड़ा सा आगे चलते हैं तो यहाँ पे अफ्रीका आता है, इसके ऊपर में यहाँ पे मेडिटेरेनियन सी और यहीं पे जो छोटा सा रेड शेडेड रीजन आप देख रहे हैं ये है स्विट्जरलैंड कंट्री, जिसको आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, जिसकी बाउंड्री इधर में फ्रांस के साथ में लगती है, ऊपर में जर्मनी के साथ में, यहाँ पे इसकी बाउंड्री ऑस्ट्रिया के साथ में लगती है और यहाँ पे नीचे इसकी बाउंड्री स्लोवेनिया के साथ में और इटली के साथ में भी इसकी बाउंड्री बेसिकली लगती है। और यहाँ पे यूरो जोन या फिर यूरो एरिया जो टर्म आई थी, अगर हम उसके बारे में बात करें तो वो यूरोप की वो सारी कंट्रीज जिनमें की जो यूरो करेंसी है उसका यूज़ किया जाता है, उन सारी कंट्रीज को, उन सारी कंट्रीज का जो एरिया है उसको यूरो जोन या यूरो एरिया बोला जाता है, जिसमें टोटल 19 कंट्रीज आती हैं, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं Austria, Belgium, Serbia, Estonia, Finland, France, Germany, Greece, Ireland, Italy, Latvia, Lithuania, Luxembourg, Malta, Netherland, Portugal, Slovak Republic और स्लोवेनिया और स्पेन। यहाँ पे कहीं पे भी स्विट्ज़रलैंड नहीं है। और इससे पहले 2011 में, 2011 में फ्रांस के द्वारा जो भी बुर्का वगैरह होते हैं, निकाब वगैरह जो होते हैं, उन सब पे बैन लगाया गया था। और 2011 में फ्रांस जो है वो फर्स्ट कंट्री बनी थी यूरोप की जिसके द्वारा इस टाइप की स्टेप ली गई थी। और जो स्विट्ज़रलैंड है वो सेकंड कंट्री बनी है, ना कि फर्स्ट। अब इसके स्टेटमेंट में हम आते हैं तो इसका पहला स्टेटमेंट जो है वो बोला जा रहा है कि यहाँ पे जो 19 यूरो जोन की कंट्री उनमें से एक है स्विट्ज़रलैंड, तो ये यहाँ पे गलत हो जाएगा, ठीक है, उनमें से नहीं है। सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पे ये बोला गया है कि अभी रिसेंटली जो ये बुर्का और निकाब वगैरह पे जो बैन लगाया गया पब्लिक प्लेसेस में, इसके लगाने के बाद स्विट्ज़रलैंड यूरोप की फर्स्ट कंट्री बनी है, ये भी गलत हो जाएगा क्योंकि फर्स्ट कंट्री है फ्रांस जो कि 2011 में बनी थी। तो यहाँ पे दोनों स्टेटमेंट गलत हैं, so our correct answer will be D. अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं केन एंड बेटवा रिवर से रिलेटेड। पहला स्टेटमेंट यहाँ पे दिए गए केन एंड बेटवा रिवर जो है वो एमपी में यानी कि मध्य प्रदेश में ओरिजिनेट होती हैं और जो कि बेसिकली जो यमुना रिवर है उसकी ट्रिब्यूटरी सहायक नदियां हैं। सेकेंड स्टेटमेंट यहाँ पे दिया गया जो बेटवा रिवर है वो पन्ना टाइगर रिजर्व्स के थ्रू पास होती है। थर्ड स्टेटमेंट यहाँ पे दिया गया है केन जो है वो यमुना से हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट है जो उत्तर प्रदेश का उसमें मिलती है और जबकि जो बेटवा रिवर है वो बांडा डिस्ट्रिक्ट में मिलती है उत्तर प्रदेश की। अब तो इसके बारे में अगर हम जानें तो अभी रिसेंटली हुआ क्या है कि अभी जैसे मध्य प्रदेश के जो चीफ मिनिस्टर हैं और उत्तर प्रदेश के जो चीफ मिनिस्टर्स हैं उन सब के द्वारा बेसिकली एक प्रोजेक्ट के लिए एक अग्रीमेंट साइन किया गया था जिसको कि केन बेटवा लिंक प्रोजेक्ट का नाम दिया गया था, जो बेसिकली टू पार्ट का एक प्रोजेक्ट था जो कंट्री का इंडिया का फर्स्ट रिवर इंटरलिंकिंग का प्रोजेक्ट था। अब इसके बारे में अगर हम यहाँ पे देखें, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ से जो यमुना रिवर है वो पास होती है, जो कि उत्तर प्रदेश डिस्ट्रिक्ट से पास होती है, और यहाँ पे जो बेटवा रिवर है वो यहाँ से स्टार्ट होती है, ठीक है, यहाँ से बेटवा रिवर स्टार्ट होती है जो कि एमपी का रीजन है। ये वाला जो रीजन है ये पूरा एमपी का रीजन है, यहाँ से बेटवा रिवर स्टार्ट होती है और फिर बाद में यहाँ पे जाके ये यमुना रिवर में मिल जाती है। और जो केन रिवर है वो बेसिकली यहाँ से स्टार्ट होती है और फिर इस तरीके से जाती हुई बांदा डिस्ट्रिक्ट में उत्तर प्रदेश के यहाँ पे मिल जाती है। तो यहाँ पे केन और बेटवा रिवर जो है दोनों एमपी से, यानी कि मध्य प्रदेश जो है वहीं से ओरिजिनेट होती हैं और दोनों जो यमुना रिवर है उसकी ही सहायक नदियां हैं। केन जो है यमुना से बांदा डिस्ट्रिक्ट में मिलती है, ठीक है। ये वाली जो रिवर है ये केन रिवर है जो कि बांदा डिस्ट्रिक्ट में, उत्तर प्रदेश का जो बांदा डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे यमुना से मिलती है, जबकि जो बेटवा रिवर है वो हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट में मिलती है। और बेटवा रिवर जो है उस पर कई सारे डैम भी हैं, जैसे कि राजघाट डैम, परिचा डैम या फिर माता टीला डैम, इस तरह के जो डैम है वो काफ़ी फेमस डैम है जो कि बेटवा रिवर पे लोकेटेड है। और केन रिवर जो है यहाँ पे जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, ये जो केन रिवर है ये बेसिकली जो पन्ना टाइगर रिजर्व है उससे भी पास होती है। जिसे ये प्रोजेक्ट है केन और बेटवा रिवर का इंटरलिंकिंग प्रोजेक्ट, इसकी टोटल एस्टिमेटेड कॉस्ट जो है वो अराउंड 18,057 करोड़ रुपीज है। यहाँ पे बेसिकली इन दोनों रिवर को इंटरलिंक करके ये जो आसपास का जो रीजन है मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश का, जैसे कि मध्य प्रदेश में छतरपुर, पन्ना या फिर टीकमगढ़ जो जगह हैं, इन सारे जगह में जो वाटर सप्लाई है उस सबको पूरा किया जा सकेगा। उसके अलावा जैसे यूपी में झांसी, बांडा या महोबा, ललितपुर वाला जो रीजन है वहाँ सब पे जो वाटर सप्लाई है उसको पूरा किया जा सकेगा। अगर यहाँ पे इस क्वेश्चन के हम स्टेटमेंट्स को देखें तो पहला स्टेटमेंट जो है वो सही हो जाएगा। दोनों रिवर जो कि मध्य प्रदेश से ओरिजिनेट होती हैं, ये बेसिकली यमुना रिवर जो है उसकी सहायक या ट्रिब्यूटरी रिवर्स हैं। सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पे दिया गया जो बेटवा रिवर है वो पन्ना टाइगर रिजर्व से पास होती है, जो कि गलत स्टेटमेंट हो जाएगा। यहाँ पे केन रिवर जो है वो पास होती है पन्ना टाइगर रिजर्व से, ना कि बेटवा रिवर। थर्ड स्टेटमेंट की अगर हम यहाँ पे बात करें, थर्ड स्टेटमेंट में यहाँ पे बोला गया है जो केन रिवर है वो यमुना से हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट में मिलती है, जो कि यहाँ पे गलत हो जाएगा। ये यहाँ पे बंदा डिस्ट्रिक्ट में मिलती है और जो बेटवा रिवर है वो हमीरपुर में मिलती है। अगर इन दोनों डिस्ट्रिक्ट्स को इंटरचेंज कर दिया जाए तो ये क्वेश्चन हमारा यहाँ पे, ये स्टेटमेंट जो है सही हो जाएगा, अदरवाइज ये गलत है। तो यहाँ पे हमारा फर्स्ट स्टेटमेंट सही है, बाकी दोनों ये गलत हैं। So our correct answer will be A. अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे लेक साल्दा के बारे में पूछा गया है, जो कि रिसेंटली काफ़ी ज़्यादा न्यूज में थी। ये किस कंट्री में, ग्रीस, टर्की, अफगानिस्तान या सोमालिया में से किस कंट्री में लोकेटेड है। तो अभी रिसेंटली हुआ कि साइंटिस्ट के द्वारा यहाँ पे कुछ साइंस वगैरह को डिस्कवर किया जा रहा था, जैसे कि जो नासा का रोवर परसेवरेंस का जो मिशन था उससे जो डाटा गैदर किया गया था उसके रिगार्डिंग यहाँ पे उससे सिमिलरिटीज़ वगैरह देखी जा रही थी। तो तब जाके साइंटिस्ट को ये यहाँ पे इंफॉर्मेशन मिली कि जो टर्किश लेक है जिसका नाम है यहाँ पे लेक साल्दा, उससे काफ़ी ज़्यादा सिमिलर है यहाँ पे मार्स से जो डाटा लाया गया, मार्स के सरफेस से जो डाटा एक्सप्लोर किया गया है वो दोनों।
और इस वजह से जो लेक सालदा थी वो काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में थी। अगर हम इसको ज्योग्राफिकली देखें तो जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ये जो कंट्री है टर्की है, जिसमें कि यहाँ पे एक काफ़ी फेमस भी स्ट्रीट भी है जिसको बॉस्पोरस स्ट्रीट के नाम से जाना जाता है, जो कि ब्लैक सी को मेडिटेरेनियन सी के साथ में कनेक्ट करने की काम करती है। और यहाँ पे जो टर्की है उसकी कई सारी कंट्रीज़ के साथ में बाउंड्री लगती है, जैसे जॉर्जिया हो गया, आर्मीनिया हो गया, ईरान हो गया, इराक हो गया या फिर सीरिया हो गया। और ये जो टर्की का रीजन है इसमें यहीं पे ये वाला जो रीजन आप देख रहे हैं यहाँ पे है एक लेक जिसको कि लेक सालदा के नाम से जाना जाता है। तो हमारा जो क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा बी। तो लेक सालदा है वो टर्की में लोकेटेड है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पे कई सारे डैम्स दिए गए हैं और उनसे लोकेटेड स्टेट्स दिए गए हैं। पहला यहाँ पे दिया गया है जो मुल्ला पेरियार डैम है जो कि तमिलनाडु में लोकेटेड है। सेकंड यहाँ पे दिया गया तुंगभद्रा डैम जो कि कर्नाटक में है। थर्ड यहाँ पे दिया गया है मेटूर डैम जो कि केरला में है। अभी रिसेंटली हुआ कि सुप्रीम कोर्ट के द्वारा एक वार्निंग इशू की गई थी तमिलनाडु के लिए जो मुल्ला पेरियार का केस है उसके रिगार्डिंग। जो मुरिया सॉरी जो मुल्ला पेरियार का डैम है वैसे तो ये केरला में लोकेटेड है बट इसको मैनेज या ऑपरेट करने का जो काम है वो तमिलनाडु के द्वारा किया जाता है, क्योंकि 1886 में, 1886 में एक लीज इंडेंचर साइन हुआ था इन दोनों रीजन्स में, केरला और तमिलनाडु में। केरला में जब उस टाइम पे बेसिकली यहाँ के जो महाराजा ऑफ ट्रावनकोर के जो महाराजा थे उनके द्वारा और जो secretary of state for India जो थे उन दोनों के द्वारा इस एग्रीमेंट को साइन किया गया था नेक्स्ट 999 ईयर्स के लिए। और उस वजह से ही जो ये लेक है जो कि केरला में लोकेटेड है इसको ऑपरेट करने का काम तमिलनाडु के द्वारा किया जाता है। उसके अलावा सेकंड डैम यहाँ पे था तुंगभद्रा का डैम, जिसको कि पंपा सागर डैम के नाम से भी या फिर पंपा सागर के नाम से भी जाना जाता है, जिसको कि तुंगभद्रा रिवर जो है उसके आसपास ही बनाया गया है। तुंगभद्र रिवर जो कि कृष्णा रिवर जो है उसकी एक सहायक नदी है। ये बेसिकली कर्नाटक में, कर्नाटक में एक डिस्ट्रिक्ट है जिसको कि विजयनगरा डिस्ट्रिक्ट के नाम से जाना जाता है, वहाँ पे ये डैम लोकेटेड है। उसके अलावा थर्ड डैम यहाँ पे था मेटूर डैम। मेटूर डैम जो कि इंडिया का काफ़ी जो लार्जेस्ट डैम है उनमें से ही एक है, और जो तमिलनाडु है उसका सबसे बड़ा डैम है जिसका नाम है मेटूर डैम, जो कि कावेरी रिवर के पास में ही है, ठीक है। और इसको 1934 में, 1934 में इसको बनाया गया था और उस टाइम इसको बनाने में पूरी तरीके से कंप्लीट होने में 9 साल लगे थे। तो यहाँ पे अगर हम इस क्वेश्चन के बारे में बात करें तो मुल्ला पेरियार का जो डैम है वो तमिलनाडु में ना होके केरला में लोकेटेड है। सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पे दिया गया तुंगभद्रा का जो डैम है वो कर्नाटक में है, ये सही है। थर्ड स्टेटमेंट यहाँ पे ये है कि मेटूर डैम जो है वो केरला में है, ये गलत हो जाएगा, ये केरला में नहीं, ये तमिलनाडु में है। तो इनके स्टेट्स को अगर हम इंटरचेंज कर देते हैं तो यहाँ पे तीनों स्टेटमेंट सही हो जाएंगे, अदरवाइज हमारा सेकंड स्टेटमेंट सही है। तो our correct answer will be B.
अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पर रीड बैंक के बारे में पूछा गया है, जो अभी रिसेंटली काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में थी। ये किस सी में, किस रीजन में लोकेटेड है, जैसे कि Indian Ocean, Red Sea, Mediterranean Sea या साउथ चाइना सी। तो अभी रिसेंटली जो फिलीपींस की मिलिट्री है उसके द्वारा यहाँ पे कुछ और नेवी के जो शिप्स हैं उनको डिप्लॉय करने के बारे में बोला गया था साउथ चाइना सी के रीजन में, क्योंकि यहाँ पे जो कन्फ्लिक्टेड रीजन जो है जो साउथ चाइना सी का, इसकी वजह से यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा चाइना और फिलीपींस के बीच में कंट्रोवर्सी हो गई थी, जिस वजह से यहाँ पे फिलीपींस के द्वारा कुछ और नेवी शिप्स को डिप्लॉय करने के बारे में बात की गई थी। तो यहीं पे एक रीड बैंक है जो कि एक टेबल माउंट या जिसको गियोट हम बोलते हैं वो है जो इस रीजन में लोकेटेड है। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये चाइना है और इसके आसपास वाला ये जो रीजन है ये साउथ चाइना सी का रीजन है और इसमें स्पार्सली आइलैंड यहाँ पे और यहाँ पे फिलीपींस है और इसके यहीं पे है एक बैंक जिसको कि रीड बैंक बोला जाता है, जो कि जो स्पार्सली आइलैंड है उसके जस्ट पास में है, जिसके एरिया की अगर हम बात करें तो 8866 स्क्वायर किलोमीटर का इसका एरिया है जो कि साउथ चाइना सी में लोकेटेड है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी। तो यही थे कुछ इंपॉर्टेंट mcqs जो 2021 के मार्च मंथ में जो भी प्लेसेस न्यूज़ में रहे उन सबसे रिलेटेड। सो आज के लिए बस इतना ही। Hopefully you guys find it useful and if you find it useful then do like, share and subscribe to Study Couch. Thanks for watching and have a good day.